हलो फ्रेंज, डियर स्टूरेंट्स, 29 जनवरी 2018 की राश्टी और अंतराश्टी अस्तर के कुछ चुने हुए और एक्जाम पॉइंट वी से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रशन आज फिर से आप सबों के बीच आ चुके हैं आज का पहला प्रशन खेल के मैदान से संबदी थे जो है एक Grand Slam Tennis Tournament आप जानते हैं कि साल भर विश्व के सबसे पुराने और सबसे लोग प्रिये चार Grand Slam Tennis Tournament आईजित होते हैं इन में पहला साल के पहले महीने में आउस्टेलिया ईउपन Grand Slam Tennis Tournament होता है जो जीके में कई बार पुछा जा चुका है अब 36 साल के स्विट्जर लेंड के रोजर फेडर ने क्रोईशिया के मारिन सिलिच को हरा कर आउस्टेलिया ईउपन का खिताब जीत लिया है फेडर का ये बीसवा Grand Slam खिताब है अब यहाँ पर तीन बड़े प्रशन बन जाते हैं आउस्टेलिया ईउपन का विजटा कौन है उप विजटा कौन है और फेडर का ये कैवा Grand Slam खिताब है यहाँ पर Women Category के खिताब को भी जान लेना सही होगा डेनमार की काईरोलिन वोजनिया की ने जो वर्ल्ड नमबर टू है उन्होंने वर्ल्ड नमबर वन रोमानिया की सीमोन हालिप को हरा कर इस खिताब को जीत लिया है तो यह याद रखना है आपको कैरोलिन वोजनिया की जो डेनमार की हैं Women Category में Australia Open की नई चैंपियन है यह भी आप जान लें कि टेनिस का सबसे पुराना टूर्णामेंट Wimbledon Open Tennis Tournament है जो 1877 में इंग्लैंड में आईजित हुआ था अब आज का अगला प्रस्ट सीध है आप से आप योरोप की सांस्कृतिक राजधानी किसे मानते हैं यानि Cultural Capital of Europe तो इसका अंसर है माल्टा का शहर वलेटा और नेजरलेंड का शहर ली वार्डिन दरसल योरोपिय संग हर साल योरोप के एक या एक स्याधिक शहर को Cultural Capital of Europe यानि योरोप की सांस्कृतिक राजधानी गोशित करता है 1985 से ये करम लगातार चलता रहा है सबसे पहली बार ग्रीस के शहर एथेंस को Cultural Capital of Europe योरोपिय संग ने गोशित किया था 2018 के लिए माल्टा के शहर वेलेटा और नीजरलिन के शहर ली वार्डिन को संजुक्त रूप से सांस्कृतिक राजधानी गोशित किया गया है ये भी एक important प्रस्ट है इसे भी हमें ध्यान में रखना चाहिए लेकिए एक important प्रस्ट बारत में पहली बार किस शहर में floating market यानि तैरता हुआ बाजार खुला है established हुआ है तो इसका अंसर है कोलकाता Thailand की राजधानी Bangkok को कौपी करते हुए कोलकाता में first floating market खुला है ये एक important प्रस्ट है इसे ध्यान में रखना चाहिए दावोस में सुर्द लेंड के शहर दावोस में world economic forum का वार्शिक संबेलन खतम हुआ यहां पर किस बॉलिवूड स्टार को एक परतिश्ठित और prestigious crystal award दिया गया तो इसका अंसर है शारू खान शारू खान को उनको एक सामाजिक कारियों विशेशकर मीर फांडेशन जो कि ACD अटेक पिडित लड़कियों की मदद करता है उसके महत्पून कारे के लिए उन्हें crystal award से नवाजा गया है भारत में banking sector के सबसे बड़े संग IBA यानि Indian Banks Association में पहली बार किसी महीला चेर्मेन की निक्ति हुई है इलाबाद Bank की MD उशा अनंत सुब्रमन्यम इंडियन Banks Association की पहली महीला अध्यक्ष चुनी गई है ये एक बड़ा प्रश्ण है इसे ध्में ध्यान में रखना चाहिए ये भी आप जान ले कि लाबाद Bank का हेट कौर्टर कोलकाता में है जबकि IBA की अस्थाबना 1946 में हुई थी और इसका हेट कौर्टर मुंबाई में है तो बस साथियो आज इस सेशन को यहीं पर खितम करेंगे आप से इजाज़त चाहेंगे आप अपने धियान रखें मुझे इजाज़त दें टेक क्या